देश में किसानों की दुर्दशा पर राष्ट्रकवि रामधारी सिंह दिनकर ने एक बार लिखा था, जेठ हो कि हो पूस, हमारे किसान को आराम नहीं है। छूटे कभी संग बैलों का, ऐसा कोई याम नहीं है। मुख में जीभ शक्ति भुजा में, जीवन में सुख का नाम नहीं है। वसन कहां, सूखी रोटी भी मिलती दोनों शाम नहीं है। वक्त बदला, सरकारें बदली, लेकिन किसान की हालत नहीं बदली। मोदी सरकार का बार बार कहना है नए कृषि कानून से किसानों की जिंदगी में क्रांति आ जाएगी, उनका भविष्य संवर जाएगा। लेकिन किसानों को उनके अधिकार दिलाने वाले कानून को लेकर बहरूपियों का गैंग एक्टिव है, जो लगातार किसानों को भ्रमजाल में फंसा रहा है। देश के प्रधानमंत्री ने भी आगाह किया कि विपक्ष की इस चाल से बचा जाए। असली किसान सुलह के रास्ते पर दो कदम चल पड़े हैं, बस दो कदम बाकी है। लेकिन अब भी किसान आंदोलन को हाईजैक करने की कोशिश की जा रही है। ऐसे में नकली किसानों को सुप्रीम कोर्ट ने आज फटकार लगाई। सरकार को भी समाधान के लिए सुप्रीम निर्देश जारी हुआ। जाहिर है सुप्रीम कोर्ट की चिंता से समाधान का रास्ता जरूर निकलेगा, जिसके बाद गणतंत्र दिवस से पहले बिचौलियों से बंधक दिल्ली स्वतंत्र हो जाएगी, क्योंकि अराजक गैंग की साजिश सर्जिकल स्ट्राइक हो चुकी है और शाहीन बाग वाला षड्यंत्र खंड खंड हो गया है। आज नकली किसान बेनकाब हो चुके हैं और कल पूरा पर्दाफाश होने वाला है। आंदोलन की आड़ में अराजकता नहीं कर सकते, हुड़दंग और दंगा नहीं कर सकते, गुंडागर्दी और बदसलूकी नहीं कर सकते, दिल्ली को बंधक बनाने की साजिश नहीं रच सकते। पिछले सैंतालीस दिन से हम यही कह रहे थे कि आंदोलन गुंडों और बदमाशों का अड्डा बन गया है। मैंने दिखाया आपको, यहां असली किसान कम और षड्यंत्रकारी लोग ज्यादा घुसे हुए थे। आज सुप्रीम कोर्ट ने भी हमारे सच पर मोहर लगाई। सुप्रीम कोर्ट ने आज किसान आंदोलन से जुड़ी याचिकाओं की सुनवाई और सैंतालीस दिन बाद भी सुलह नहीं होने पर चिंता जताई। लेकिन इस बीच में एक बड़ी खबर सुन लीजिए, हिंदुस्तान के शौर्य के आगे चीन का सरेंडर। लद्दाख से चीन ने दस हजार सैनिकों को वापस बुला लिया है। वापस दस हजार सैनिकों को बुलाने का मतलब समझ जाइए, थरथराता है एल ए सी पर चीन। भारत से दस हजार सैनिकों को एल ए सी से हटाया गया। सी डी एस और वायुसेना प्रमुख लद्दाख दौरे पर हैं और यही दौरा थरथरा रहा है, कपकपा रहा है चीन को।
भारत के शूरवीरों, शौर्यवीरों के सामने चीन डरा हुआ है। आपको याद होगा कि दो दिन पहले पाकिस्तान में ब्लैकआउट जब हुआ तो एयर स्ट्राइक का डर बाजवा को सता रहा था, अब जिनपिंग को सता रहा है, क्योंकि इस वक्त पर वायुसेना प्रमुख लद्दाख दौरे पर हैं, सी डी एस लद्दाख दौरे पर हैं। हिंदुस्तान के शौर्य के आगे चीन का यह सरेंडर यह दिखाता है कि हिंदुस्तान के शौरवीरों के सामने चीन घबराया हुआ है। ये तस्वीरें देखिए, सी डी एस और वायुसेना प्रमुख का यह दौरा ही चीन को घबराने पर मजबूर कर रहा है और इसीलिए इस बौखलाहट में दस हजार सैनिकों को एल ए सी से हटा दिया गया। आपको याद होगा कि एल ए सी पर बवाल करके चीन कोशिश कर रहा था कि हिंदुस्तान के सामने चुनौती पैदा करे, लेकिन उसे ये याद रखना होगा कि ये न्यू इंडिया है। उसे ये याद रखना होगा कि ये नया भारत है जो घर में घुसकर मारने की ताकत रखता है। सर्दी बढ़ गई तो सन्नाटे में चीन, ये इसलिए कह रही हूं क्योंकि आज दस हजार सैनिकों को लद्दाख से, और ये तस्वीर वहीं की है, I F S Bhadauria वहीं पर मौजूद है। एस पी सिन्हा इस वक्त फोन लाइन पर, एस पी सिन्हा इस वक्त फोन लाइन पर हैं। एस पी सिन्हा साहब, क्या मेरी आवाज आ रही है अब तक? लगातार चीन ने कोशिश की एल ए सी पर माहौल को खराब करे, कोशिश की कि वहां स्थितियां खराब कर पाए, भारत के लिए चुनौती की स्थिति पैदा करने की कोशिश, लेकिन वो नहीं चलने वाला। वापस आ रही हूं, लेकिन इस वक्त सबसे अहम ये कि सुप्रीम स्ट्राइक किसान आंदोलन में छिपे उन तमाम लोगों पर हो रही है जो दिल्ली को दहलाने की, दिल्ली में जमकर बैठने की और एक बार फिर से माहौल खराब करने की देश में कोशिश कर रहे थे। पहले ये रिपोर्ट देखिए।
अराजक गैंग की साजिश पर सुप्रीम स्ट्राइक। शाहीन बाग वाला षड्यंत्र हो गया खंड खंड।
बिचौलियों से अब दिल्ली जल्द होगी स्वतंत्र। आंदोलन की आड़ में सड़कों पर हुड़दंग, दिल्ली वालों के खिलाफ डर और हिंसा का षड्यंत्र, मीडिया कर्मियों से बदसलूकी और लड़कियों से छेड़खानी। पिछले एक महीने से हम आंदोलन की आड़ में छिपे बिचौलियों, गुंडों और हुड़दंगियों का सच देश को दिखा रहे हैं। ये तीन तस्वीरें देख लीजिए। हमने दिखाया कि किस तरह से आंदोलन को हाईजैक कर माहौल बिगाड़ा जा रहा है। देश विरोधी गैंग आंदोलन को एक और शाहीन बाग बना रहा है। सुप्रीम कोर्ट ने आज हमारी खबर पर मुहर लगा दी। आंदोलन की आड़ में सरेआम हुड़दंग किया गया। ट्रैक्टर पर सवार गुंडों ने सरेआम बदसलूकी की। सिंघू बॉर्डर को धरने के नाम पर अय्याशी का अड्डा बना दिया। देश विरोधी गैंग के पोस्टर लगाए गए। खालिस्तानी आतंकियों का महिमा मंडन कर उनके पोस्टर और किताबें बांटी गईं। जी हिंदुस्तान ने किसानों के हक में आवाज बुलंद की, किसानों की मांगों को प्रमुखता से दिखाया।
जी हिंदुस्तान का बहुत बहुत धन्यवाद, उन्होंने आज किसान को अपने दुख दर्द को दिखाने का जो मौका दिया।
आज लगता है कहीं ना कहीं मीडिया में किसान आजाद हुआ है।
लेकिन आंदोलन की आड़ में दिल्ली बॉर्डर पर जो साजिश रची जा रही थी, राष्ट्रहित में उसे दिखाना भी हमारा फर्ज था। हमने सच दिखाया तो हमारे रिपोर्टर्स को निशाना बनाया गया, लेकिन हम ना तो डरे और ना ही झुके। आज सुप्रीम कोर्ट ने भी साफ कह दिया है कि आंदोलन के नाम पर डर और हिंसा का माहौल बर्दाश्त नहीं है। सैंतालीस दिन बाद भी कोई हल नहीं निकालने पर कोर्ट ने सरकार को भी फटकारा है। आइए हम आपको बताते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने आज क्या कुछ कहा है। चीफ जस्टिस ने प्रदर्शनकारियों से कहा कि वो सड़कों की जगह किसी और स्थान पर बैठें। अगर आंदोलन में हिंसा हुई, किसी की जान गई या संपत्ति का नुकसान होता है तो जिम्मेदारी कौन लेगा? चीफ जस्टिस ने कहा कि बुजुर्गों, महिलाओं और बच्चों को प्रदर्शन स्थल से चले जाना चाहिए। कोर्ट ने सवाल किया कि महिलाओं और बुजुर्गों को धरना स्थल पर क्यों रोका जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आप ऐसा माहौल ना बनाएं कि सरकार के पास जाएंगे लेकिन कमेटी के पास नहीं। कोर्ट ने सवाल किया कि अगर कानून होल्ड किया जाता है और कमेटी बनती है तो रिपोर्ट आने तक आंदोलन की जगह बदलेंगे कि नहीं। चीफ जस्टिस ने कहा कि हम कमेटी बनाएंगे और बातचीत जारी रहने और रिपोर्ट आने तक कानून को होल्ड करेंगे। चीफ जस्टिस ने कहा कि हम कानून तोड़ने वाले को प्रोटेक्ट नहीं करेंगे, कानून तोड़ने वालों के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए।
जो महिलाएं हैं, वृद्ध महिलाएं हैं, बुजुर्ग हैं, वृद्ध लोग हैं, बीमार लोग हैं, वो यहाँ ना धरना स्थल पर ना बैठे। किसानों के भले का कानून है तो किसान ही जब उसका विरोध कर रहा है तो आप इस किसानों के कानून को रोक दें। लेकिन पूरे देश में धरना प्रदर्शन चल रहे हैं, तो उन धरना प्रदर्शन को करते हुए, उन सब बातों को लेते हुए एक ज्वाइंट कमेटी बनाएंगे कि उसमें ज्वाइंट कमेटी में उनकी बात रखी जाए, उनको समझा जाए, उनकी बात हो, जिससे सारा कुछ समाधान निकाल सके।
सुप्रीम कोर्ट ने किसान आंदोलन को हैंडल किए जाने के सरकार के तरीके पर नाराजगी भी जताई। दूसरी तरफ कोर्ट के सख्त रुख के बाद किसान संगठनों की तरफ से कहा गया कि वो छब्बीस जनवरी को गणतंत्र दिवस पर ट्रैक्टर परेड नहीं निकालेंगे। Bureau report, Zee Media.